शहर में बढ़ती हत्याओं के बीच बुधवार को पुलिस अधिकारियों के लिए शांति बैठक का आयोजन किया गया। इस दौरान दिन प्रतिदिन लोगों द्वारा की जा रही शिकायतों पर पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने अपनी बात रखी और उन्हें जल्द से जल्द सुलझाने का आश्वासन दिया। वहीं पत्रकारों से बात करते वक्त उन्होंने कहा कि होली के लिए पुलिस प्रशासन पूरी तरह सज्ज है और अगर किसी भी व्यक्ति ने कानून को तोड़ा तो उस पर ठोस कार्रवाई की जाएगी। जल्द ही होली और शब बारात आने वाले हैं। इसको लेकर बात करते हुए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने कहा कि आने वाले त्योहार को लेकर पुलिस द्वारा खास इंतजाम किए गए हैं। अगर किसी व्यक्ति ने कोई भी अनुचित कदम उठाया तो उस पर सख्त से सख्त कार्रवाई करने की उन्होंने चेतावनी दी। वहीं उन्होंने सभी लोगों से सभी नियमों का पालन करने का भी आह्वान किया।
पुढचे काळात अ, होली अच्छा अभी कुछ दिनों में अ, कुछ फेस्टिवल्स आ रहे हैं। होली है, होली के दिन ही शब बारात है, फिर आगे दो दिन बाद शिव जयंती है। ये सब पूरे जो फेस्टिवल सीजन्स आए हैं इसके लिए पुलिस के द्वारा बहुत सारे उपाय योजना किए जा रहे हैं। बंदोबस्त बहुत ही इलेबरेट तरीके से प्लान किया गया है और साथ साथ लोगों की अ, सहकार्य मिले इस दृष्टि से आज एक शांतता समिति मीटिंग आयोजित की गई थी और काफ़ी अच्छे माहौल में शांतता समिति मीटिंग हुई। बहुत सारे लोगों के कुछ सजेशंस थे, कुछ मुद्दे थे, उसका निराकरण करने का भी प्रयत्न किया गया और पुलिस पूरी तरीके से तैयार है। कोई भी कायदा सुव्यवस्था का प्रश्न इस सभी इस त्यौहार के दरमियान नहीं होगा, इसके इसमें इसका हमें विश्वास है। लेकिन साथ साथ अगर किसी प्रकार की कोई अपवादात्मक परिस्थिति निर्माण होती है तो उसको बहुत कड़क तरीके से हताड़ने के लिए पुलिस दल तैयार है, सुसज्ज है।
शहर में हत्याओं का सिलसिला बदस्तूर जारी है। इस पर बात करते हुए पुलिस आयुक्त ने कहा कि हम फैमिली अफेयर्स से जुड़ी हत्याओं के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन निश्चित ही हम शहर में अपराध कम करने की दिशा में कार्यरत है।
मैं ये मैं ये नहीं मानता कि पुराने रंग में ये आया है। अभी इस महीने में ये सही बात है कि चार मर्डर्स हुए हैं। अगर आप इसमें देखेंगे तो एक मर्डर ऐसा है जो एक फैमिली मेंबर ने दूसरे फैमिली मेंबर को मारा, दूसरे इंसिडेंट फिर से एक फैमिली मेंबर ने अपने फैमिली मेंबर को मारा। फैमिली के इंटरनल डिस्प्यूट्स के ऊपर से होना घटना होना वाली घटना बहुत बार प्रिवेंटेबल नहीं होती है और उसका कोई पुलिस के एफर्ट्स या पुलिस के प्रोफेशनल एफर्ट्स कम या ज़्यादा से उस पर कोई परिणाम नहीं होता है। देखिए, हर हर महीने हम ज़ीरो मर्डर करेंगे और क्राइम पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी, ये कभी भी संभव नहीं है। हमने बताया था फरवरी के बाद जो मैंने बताया था वो बताया था कि पिछले चार पाँच महीने से फिगर मंथ जो एवरेज मर्डर्स की फिगर एट नाइन की रहती है वो डिक्लाइनिंग ट्रेंड दिख रही है। मार्च में भी वो डिक्लाइनिंग ट्रेंड है। अगर कहीं कुछ ये ट्रेंड रिवर्स होता दिखेगा तो पुलिस दल योग्य उपाय योजना एवरी डे बेसिस पर प्रोफेशनल, एक्सपेरिमेंटल, इनोवेटिव बहुत सारे मेजर्स ले रहे हैं, वो ले लेंगे। और ये कहना कि वापस वो ट्रेंड रिवर्स हो गया है, ये बहुत प्रीमैच्योर होगा।
हाल ही में कोतवाली पुलिस थाना अंतर्गत करीब चार करोड़ बीस लाख रुपए के हवाला का मामला सामने आया था। इस पर बात करते हुए पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने कहा कि इस मामले में कई धाराओं के तहत अपराध दर्ज किया गया है और इस मामलों की जड़ तक जाने का हम प्रयास कर रहे हैं। वहीं कई नई नई बातें भी इस मामले में सामने आ रही है, जिसकी जाँच में पुलिस जुटी हुई है।
हवाला में जो पहले हमने सस्पिशियस कैश करके जो हमने सीज किया था, उसके बाद उसके तपास में ऐसा दिखा कि इसमें कॉग्निजेबल ऑफेंस डिस्क्लोज हो रहा है। इसमें आईटी एक्ट 420 और पुरावा नष्ट करने का 201 इस तहत गुना दाखिल किया गया है। हम इसके जड़ तक जाने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें बहुत सारे बातें सामने आ रहे हैं। पुलिस पूरी तरह से कड़क भूमिका इस प्रकार से अवैध कारोबार के बारे में ले रही है।
बता दें कि होली के रंगों में भंग ना पड़े इस उद्देश्य से पुलिस प्रशासन के सभी कर्मियों की वीकली ऑफ कैंसिल किए गए हैं, ताकि सुरक्षा व्यवस्था में कोई दखल ना पड़े। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा हटवार, BCN news nagpur.